हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor C S Rathore, government girls college Janjgir से MEASURABLE SETS का ये पांचवा वीडियो लेक्चर है और इसके बाद एक और वीडियो लेक्चर होगा, उसके बाद ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो लेक्चर में क्या है। थ्योरम का स्टेटमेंट है, a countable union of MEASURABLE SETS is a MEASURABLE set. A countable union of MEASURABLE SETS is MEASURABLE set. मतलब अगर MEASURABLE SETS का काउंटेबल यूनियन लें तो वो भी मेजरेबल होता है, ये प्रूफ करना है। तो इस थ्योरम के प्रूफ के लिए सबसे पहले हम एक लेमा प्रूफ करेंगे और इस लेमा में हम ये प्रूफ करेंगे कि किसी भी काउंटेबल यूनियन को म्यूचुअली डिसजॉइंट यूनियन के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। किसी भी स्टेटमेंट देखते हैं, let A be an algebra of subsets of a set X. If A I is a sequence of sets in A, A I क्या है? सीक्वेंस का सेट्स है। Then there exist a sequence B I of mutually disjoint sets. तब एक म्यूचुअली डिसजॉइंट सेट्स का सीक्वेंस होगा, वो भी ए में ही होगा, सच that दोनों का यूनियन इक्वल होगा। मतलब ए आई अगर सीक्वेंस है सेट्स का, इस ये डिसजॉइंट हो, हो, हो या ना हो, इसे कोई मतलब नहीं। तो इसके यूनियन को हम ऐसे ही डिसजॉइंट सीक्वेंस के यूनियन के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो इसका प्रूफ देखते हैं। प्रूफ क्या है? हम बी, हमको ये सीक्वेंस बी कंस्ट्रक्ट करना है और ये सीक्वेंस कैसे कंस्ट्रक्ट करना है? जो म्यूचुअली डिसजॉइंट हो, इसके जो एलिमेंट्स हों म्यूचुअली डिसजॉइंट होना चाहिए, ऐसा सीक्वेंस हमको कंस्ट्रक्ट करना है। और उसके बाद ये बताना है कि इसका यूनियन करेंगे, कंस्ट्रक्ट करने के बाद इसका जो यूनियन करेंगे ए आई के यूनियन के इक्वल होगा। तो हम कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं B one equal to A one ले रहे हैं और B N equal to A N minus union of A I from one to N minus one. मतलब बी एन निकालना है तो ए एन में से A one union A two union up to union A N minus one तक को माइनस करना पड़ेगा। ये for all n greater than or equal to के लिए, मतलब बी टू निकालना है तो क्या होगा, A two minus A one.
बी थ्री निकालना है तो क्या होगा ये ए थ्री माइनस फिर ब्रैकेट में A one union A two. B four निकालना है तब क्या होगा ये ए फोर माइनस ब्रैकेट में A one union A two union A three. इस प्रकार ये बी एन को हम डिफाइन किए हैं। अब सेट थ्योरी लगा दें, माइनस को इंटरसेक्शन में, ये वाला फार्मूला है सेट थ्योरी का, ए माइनस बी को हम क्या लिख सकते हैं, A intersection complement of B. तो इस माइनस को हटा के हम क्या लिख दिए यहाँ, इंटरसेक्शन, और माइनस के बाद वाले में कॉम्प्लीमेंट लगा दिए। तो यहाँ डिमॉर्गन्स लॉ अप्लाई करेंगे तो ये जो कॉम्प्लीमेंट है जब अलग-अलग सेट में लगेगा तो ये इंटरसेक्शन में चेंज हो जाएगा। ये डिमॉर्गन्स लॉ से हुआ। तो अब बी एन हमको क्या मिल गया, A N intersection A one complement intersection A two complement intersection A N minus one complement. Since A algebra है, एल्जेब्रा है और एल्जेब्रा क्या होता है हम डेफिनेशन लास्ट वीडियो लेक्चर में देख चुके हैं, वो कॉम्प्लीमेंट और इंटरसेक्शन के रिस्पेक्ट में क्लोज्ड होते। तो ये A one A two A N minus one A N सारे एल्जेब्रा के मेंबर्स हैं। तो क्या होगा, A one complement A two complement A N minus one complement भी एल्जेब्रा का मेंबर होगा क्योंकि ये कॉम्प्लीमेंट के रिस्पेक्ट में क्लोज्ड होता है। और जब A one complement A two complement A N minus one complement algebra का मेंबर हो जाएगा और ए एन तो है ही है, तो इन सब का इंटरसेक्शन भी एल्जेब्रा ए में होगा क्योंकि ये इंटरसेक्शन के रिस्पेक्ट में भी क्लोज्ड होता है। और ये किसके इक्वल है, यहाँ पर देख रहे हैं बी एन के, मतलब बी एन भी एल्जेब्रा का मेंबर होगा क्योंकि हमको यहाँ पर शो करना था कि बी आई भी उसी एल्जेब्रा का एक मेंबर होगा, लेकिन इसका स्पेशली स्पेशलाइजेशन मतलब इसकी स्पेशलिटी क्या है कि ये डिसजॉइंट होना चाहिए। तो सबसे पहले हम बी डिफाइन किए हैं और बी को डिफाइन करके हम क्या बता दिए, वो ए का मेंबर है। अब हम बता देंगे कि ये म्यूचुअली डिसजॉइंट है। तो ये क्लियर हो गया होगा कि बी एन कंस्ट्रक्ट किए और उसको एल्जेब्रा का मेंबर बताए। और हम ये डेफिनेशन से ये भी देख सकते हैं कि बी एन कैसे प्राप्त हो रहा है, ए एन में से यूनियन को माइनस कर रहे हैं इस यूनियन को, तो एन में से माइनस करने के बाद जो बचेगा वो, यानी ऑब्वियसली बी एन किसका सबसेट हो जाएगा, ए एन का। ये हो गया। तीसरा part M less than N ले लेते हैं। हमको अब बताना, पहले बी एन डिफाइन किए और उसकी प्रॉपर्टी, मतलब हमको ये बताना था जो बी एन डिफाइन किए वो एल्जेब्रा का मेंबर था, उसको बता दिए। अब हमको बताना है कि वो म्यूचुअली डिसजॉइंट है, वो कैसे बताएंगे, यहाँ पर एम लेस देन एन हमने एज्यूम कर लिया, तो B M intersection B N is subset of A M intersection B N. ये कैसे हुआ, यहाँ से हम बोल सकते हैं कि B M subset of M, B M subset of M. अब इसी में बोथ साइड क्या किए, बी एन का इंटरसेक्शन ले लिए। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, बी एम किसका सबसेट होगा, ए एम का, तो दोनों में दोनों साइड बी एन का इंटरसेक्शन ले लिए। अब बी एन का जो वैल्यू है यहाँ से, इस वैल्यू को हम यहाँ पुट कर दिए। अब पुट करने के बाद इस एम को, इस एम भी इसके साथ इंटरसेक्शन में है बी एन के साथ, मतलब इस बी एन की वैल्यू पुट की उसके साथ एम का इंटरसेक्शन है, तो ये क्या है, A N intersection A one. तो एम का कहीं भी किसी के साथ भी ले सकते हैं इंटरसेक्शन, तो इस सीक्वेंस में ए एम भी आएगा। क्यों आएगा ए एम? क्योंकि एम एन से छोटा है और ये कहाँ तक जा रहा है, एन माइनस वन तक। तो ऑब्वियसली जो एम होगा या तो एन माइनस वन के इक्वल होगा, एन से छोटा है यानी एन माइनस वन के इक्वल होगा या उससे छोटा होगा, मतलब एन माइनस वन या इससे छोटा होगा। तो एम कहीं बीच में होगा कोई टर्म है, मान लिए एम, और इस एम को उसी के साथ ले आए, किसी के साथ भी ले सकते हैं, तो एम है तो एम कॉम्प्लीमेंट के साथ ले लिए। ऐसा लेने से क्या हो जाएगा, इन दोनों का इंटरसेक्शन फाई हो जाएगा, और फाई का किसी भी सेट के साथ इंटरसेक्शन लें फाई ही आता है, इसलिए ये फाई आ गया। तो इससे क्या प्रूफ हो गया कि जो हम कंस्ट्रक्ट किए हैं सीक्वेंस बी एन, उस वो म्यूचुअली डिसजॉइंट है। तो क्या क्या प्रूफ कर लिए इस लेमा में? सबसे पहले हम बी एन कंस्ट्रक्ट किए और बी एन जो है वो एल्जेब्रा का मेंबर है, ये प्रूफ करके बताया। उसके बाद हमने बताया कि ये म्यूचुअली डिसजॉइंट है। अब लास्ट स्टेप इसमें हम ये बता देंगे कि जो यूनियन है बी आई, जो हम नया सीक्वेंस कंस्ट्रक्ट किए हैं बी आई बी एन, उसका यूनियन जो गिवन सीक्वेंस था उसके यूनियन के इक्वल है। तो देखिए बी आई बी एन को हमने देख ही चुका है, यहाँ पर ए एन का सबसेट होता है फॉर ऑल एन, यानी बी आई सबसेट होगा A I for all I belongs to N. तो ये सारे बी आई ए आई के सबसेट है, तो यूनियन ऑफ बी आई भी यूनियन ऑफ ए आई का सबसेट होगा। ये इक्वेशन नंबर टू दे दिए। अब इन दोनों को इक्वल प्रूफ करना है तो क्या करना होगा कि इसके यूनियन को यूनियन ऑफ बी आई का सबसेट प्रूफ करना है। तो इसको सबसेट प्रूफ करना है तो इसका हम एक मेंबर एज्यूम कर लेते हैं।
जिसको सबसेट प्रूफ करना रहता है उसका एक मेंबर एज्यूम करते हैं और ये बता देंगे कि ये मेंबर इसमें है, मतलब इस सेट के सारे मेंबर्स इसमें है बता देंगे, तो union of A I subset हो जाएगा यूनियन ऑफ बी आई का। तो हम यूनियन ऑफ ए आई का एक मेंबर एज्यूम कर लिए एक्स, तो एक्स यूनियन का मेंबर है। यूनियन में कोई भी एलिमेंट कब होता है? जब वो एटलीस्ट इसमें एक सेट में बिलोंग करे, इसीलिए हम क्या लिखते हैं, X belongs to A I for some I. अब हम एक्स सॉरी एन क्या ले लेते हैं, least value of I. I का एक ऐसा लीस्ट वैल्यू ले लेते हैं such that X belongs to A I. अब एक्स ए आई में है तो फॉर सम आई, तो सपोज एन ऐसा लीस्ट वैल्यू है जिसमें एक्स बिलोंग करता है, मतलब एक्स एन में बिलोंग करता है और एक्स उसके पहले के सेट्स में बिलोंग नहीं करता, क्योंकि लिस्ट वैल्यू है ये आई की ऐसी, माने आई की लिस्ट वैल्यू है जिसमें एक्स बिलोंग कर रहा है। इसके लिस्ट वैल्यू है माने इसके पहले के जो सेट्स हैं उसमें एक्स बिलोंग नहीं करता है, एक्स एन में बिलोंग करता है। तो एक्स एन में और उसके बाद के भी किसी सेट में बिलोंग कर सकता है, लेकिन अभी इसके पहले वाले सेट्स में बिलोंग नहीं कर रहा है क्योंकि एन लिस्ट वैल्यू है आई की जिसमें एक्स बिलोंग कर रहा है। अब एक्स ए वन में बिलोंग नहीं कर रहा ए टू में, तो यानी इनके कॉम्प्लीमेंट में बिलोंग करेगा और एक्स एन में बिलोंग करेगा। तो जब एक्स इन सब में बिलोंग कर रहा है तो इनके इंटरसेक्शन में भी बिलोंग करेगा और इसको क्या हम बोले हैं, बी एन, तो एक्स बी एन में बिलोंग कर दिया। अब बी एन में बिलोंग कर रहा है तो इसके यूनियन में तो बिलोंग करेगा, किसी इस यूनियन के एक सेट में एक्स बिलोंग कर रहा है तो यूनियन में करेगा। तो एक्स हम किसका एलिमेंट लिए थे, यूनियन ऑफ ए आई का, किसमें बिलोंग कर रहा है, यूनियन ऑफ बी आई, मतलब union of B I union of A I के सारे मेंबर्स को कॉन्टेंट करता है, इसलिए क्या होगा, union of A I subset of union of B I. ये इक्वेशन थ्री हो गया, ये इक्वेशन थ्री और टू को कंबाइन करेंगे तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, union of A I equal to union of B I. तो ये लेमा का प्रूफ कर दिए। तो लेमा यही कहता है कि अगर एल्जेब्रा के सेट्स का सीक्वेंस है तो उनका यूनियन उसी एल्जेब्रा के सेट्स जो डिसजॉइंट हैं, म्यूचुअली डिसजॉइंट, उनके यूनियन के इक्वल होता है। अब आते हैं मेन थ्योरम के प्रूफ में। तो ई आई क्या दिया है मेन थ्योरम में, MEASURABLE SETS का सीक्वेंस है, तो हमको क्या प्रूफ करना है कि उनका जो यूनियन होता है वो भी मेजरेबल होगा। तो हम उनके यूनियन को ई से डिनोट कर दिए। अब ई को हमको मेजरेबल प्रूफ करना है। तो ई को मेजरेबल प्रूफ करना है तो हम सबसे पहले एक नया सेट कंस्ट्रक्ट करते हैं, एज्यूम करते हैं ई आई का union from I equal to one to N, यानी F N E one union E two union up to union E N को हमने एफ एन मान लिया। अब E one E two E N सारे क्या हैं, MEASURABLE SETS हैं, मतलब किसके मेंबर होंगे, एम के। एम क्या होता है, जितने MEASURABLE SETS हैं उनका एक कलेक्शन है जो कि एल्जेब्रा होता है। अब एल्जेब्रा होता है और एल्जेब्रा क्या होता है, यूनियन के रिस्पेक्ट में क्लोज्ड होता है, इसलिए इनका यूनियन एम में बिलोंग करेगा। या तो हम बोल सकते हैं कि <clears throat> जो हमने पिछले वीडियो लेक्चर्स में देखा है कि दो MEASURABLE SETS का यूनियन मेजरेबल होता है, उससे भी ये रिजल्ट आया है, ऐसा भी हम बोल सकते हैं। तो ये MEASURABLE SETS का कलेक्शन होता है, मतलब E one E two E N सारे एम के मेंबर्स हैं और एम एल्जेब्रा होता है, इसलिए वो यूनियन के रिस्पेक्ट में क्लोज्ड होगा, इसलिए ये, ये क्या बन गया, एफ एन, और एफ एन एम का एक मेंबर हो गया। तो एफ एन एम का मेंबर हो गया। और हम ये भी देखते हैं कि अगर इसका कॉम्प्लीमेंट ले लें, एफ एन का कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो एफ एन का कॉम्प्लीमेंट में क्या आ जाएगा, जो इसके बाद के set E one union E two union E N तो इसी में शामिल है। एफ एन का कॉम्प्लीमेंट यानी इसको छोड़ के जो बचे हुए सेट्स हैं, तो बचे हुए सेट्स क्या हैं, E N plus one, E N plus two up to E infinity. लेकिन कॉम्प्लीमेंट तो हम रियल नंबर के सेट्स के रिस्पेक्ट में निकालते हैं, तो इसके अलावा और भी जो बच गया, अभी ये जो है अगर हम इसको छोड़ दें, इस पोर्शन ई कॉम्प्लीमेंट को छोड़ दें, तो एफ एन का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, एफ एन का कॉम्प्लीमेंट मतलब ई के रिस्पेक्ट में निकालें, अगर ई के रिस्पेक्ट में अगर एफ एन का कॉम्प्लीमेंट निकालें तो क्या आएगा, इसके बाद एन तक है ये, तो एन प्लस वन से इन्फिनिटी तक आ जाएगा ये एफ एन का कॉम्प्लीमेंट अगर ई के रिस्पेक्ट में निकालें तो। लेकिन निकालना है रियल नंबर के सेट के रिस्पेक्ट में, तो ये किसके इक्वल होगा, यूनियन ऑफ ई का कॉम्प्लीमेंट। अभी ई के कॉम्प-, ई के रिस्पेक्ट में ये आया कॉम्प्लीमेंट, are के रिस्पेक्ट में लेंगे तो अब ई के कॉम्प्लीमेंट को भी इसके साथ मिलाना पड़ेगा, यूनियन लेना पड़ेगा, तब एफ एन का कॉम्प्लीमेंट are के रिस्पेक्ट में आएगा। एक बार फिर से मैं इस स्टेप को क्लियर करा दूं।
एफ एन का कॉम्प्लीमेंट निकालना है। तो एफ एन का कॉम्प्लीमेंट, एफ एन क्या है? सेट ई के अंदर आता है, मतलब एफ एन सेट ई का सबसेट है। एफ एन सेट ई का सबसेट है। सेट ई किसका सबसेट है? आर का सबसेट है। अब एफ एन ई का सबसेट है और ई आर का सबसेट है, तो ई का एफ एन का पहले ई के रिस्पेक्ट में निकाल लें कॉम्प्लीमेंट, तो ये आ जाएगा, और ई का आर के रिस्पेक्ट में निकालेंगे तो ई कॉम्प्लीमेंट, तो दोनों का यूनियन लेंगे तो वो आर के रिस्पेक्ट में एफ एन का कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा। और एफ एन का कॉम्प्लीमेंट इन दोनों के यूनियन के इक्वल है, तो किसी एक सेट को ले लें इन दोनों में तो उसका तो ये सुपर सेट ही होगा, इसलिए ई कॉम्प्लीमेंट का सुपर सेट हो गया। तो एफ एन का कॉम्प्लीमेंट सुपर सेट है ई कॉम्प्लीमेंट के, तो बोथ साइड ए का इंटरसेक्शन ले लिए तो ये रिजल्ट मिल गया। अब देखते हैं <clears throat> एफ एन मेजरेबल है, एफ एन मेजरेबल है तो मेजरेबिलिटी के कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा फॉर एनी सेट ए। अब A intersection F N complement super set है इसका, ए इंटरसेक्शन ई कॉम्प्लीमेंट का, यहां पर देखिए, तो आउटर मेजर का प्रॉपर्टी अप्लाई कर देंगे। ए सुपर सेट है बी का, तो outer measure of A greater than or equal outer measure of B होता है। उसी प्रॉपर्टी को, क्योंकि ये बड़ा है तो इसका आउटर मेजर भी इसके आउटर मेजर से बड़ा होगा, तो इस प्रॉपर्टी, तो इसकी जगह हम ये लिखेंगे तो यहाँ पर ये वाला सिंबल आ जाएगा। तो outer measure of A greater than or equal outer measure of A intersection F N plus outer measure of A intersection E complement आ गया। अब एफ एन, एफ एन हम इसको एफ एन लिए हैं। अब बोथ साइड ए का इंटरसेक्शन ले लें। ए का इंटरसेक्शन लेंगे तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ से ए इसके अंदर चला जाएगा, ए इंटरसेक्शन ई आई आ जाएगा। अब क्योंकि ई आई डिसजॉइंट है तो ए इंटरसेक्शन ई आई भी आपस में डिसजॉइंट होगा। ई आई डिसजॉइंट्स हैं तो ए इंटरसेक्शन ए आई भी डिसजॉइंट होगा। तो डिसजॉइंट होगा तो इसका आउटर मेजर लेंगे बोथ साइड, तो ये डिसजॉइंट है इसलिए इसका एडिटिविटी प्रॉपर्टी लग जाएगा। अगर ये डिसजॉइंट नहीं होता तो सब एडिटिविटी लगता, लेकिन डिसजॉइंट होने के कारण ये इक्वल आ जाएगा, एडिटिविटी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा। एक चीज और, ये डिसजॉइंट तो स्टेटमेंट में दिया नहीं था, फिर ये डिसजॉइंट क्यों हुआ? इस लेमा से हुआ जो हमने अभी लेमा प्रूव किए। क्या कि अगर ए आई सीक्वेंस है एल्जेब्रा में तो इसको हम डिसजॉइंट एल्जेब्रा के ही सेट्स के सीक्वेंस के यूनियन के फॉर्म में लिख सकते हैं, ऐसे सेट्स के यूनियन के फॉर्म में लिख सकते हैं जो म्यूचुअली डिसजॉइंट है। तो यहाँ पर स्टेटमेंट में ई आई को नहीं दिया है कि म्यूचुअली डिसजॉइंट है, लेकिन ये क्योंकि एम मतलब एल्जेब्रा MEASURABLE SETS का जो एल्जेब्रा एम है उसके मेंबर्स हैं, मतलब उसमें एक सीक्वेंस है और उसमें जो भी सीक्वेंस रहता है उसको हम उसी एम के, उसी एम में जो सीक्वेंस होता है डिसजॉइंट सेट्स का, उसके यूनियन के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। और इसलिए हम ये मान लिए कि यही डिसजॉइंट सेट्स हैं, ऐसा मानने से कोई लॉस नहीं है। ये लिखें by the concept of above lemma, मतलब जो अभी लेमा प्रूफ किए, we may assume that the set E I are mutually disjoint. तो ये ध्यान रखिएगा, स्टेटमेंट में नहीं दिया है ई आई जो है म्यूचुअली डिसजॉइंट है, लेकिन इसीलिए हमने ये पहले लेमा प्रूफ किया। लेमा से हमको ये पता चला कि अगर कोई भी एल्जेब्रा में सीक्वेंस है, सेट एल्जेब्रा के एलिमेंट्स का सीक्वेंस है, तो उसको उसी एल्जेब्रा के मेंबर्स के यूनियन जो कि आपस में डिसजॉइंट्स के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, उसी से हमने ई आई को म्यूचुअली डिसजॉइंट माना। अब ये म्यूचुअली डिसजॉइंट है ई आई, इसलिए म्यूचुअली डिसजॉइंट हुआ और इसीलिए यहाँ पर ये एडिटिविटी लग गया। अब outer measure of A intersection F N की जो ये वैल्यू है उसको हम इक्वेशन नंबर थ्री में, सॉरी फाइव, इस फाइव में रखेंगे। Outer measure of A intersection F N की जगह अभी जो वैल्यू निकाले हैं यहाँ पे पुट कर देंगे। तो यहाँ पे पुट कर दिए तो ये मिल गया इक्वेशन। और ये इनइक्वलिटी एन के सारे वैल्यू के लिए होल्ड कर रहा है, तो limiting case n tends to infinity के लिए भी हम बोलते हैं होल्ड करेगा, क्योंकि सारे एन के लिए कर रहा है। तो for every n taking n tends to infinity, तो ये इनइक्वलिटी मिल गया। और ये जो A inter, sorry sum of outer measure of A intersection E I है, यह outer measure of A intersection E के इक्वल होगा। वो कैसे होगा देखते हैं। ए इंटरसेक्शन ई, ई का मतलब क्या है? Union of E I from I equal to one to infinity. अब इसको डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा दिए तो union I equal to one to infinity A intersection E I. अब हम दोनों तरफ आउटर मेजर ले लेते हैं, तो outer measure of A intersection E equal to सम ऑफ, फिर यहाँ एडिटिविटी लगा, क्यों लगा? क्योंकि ये म्यूचुअली डिसजॉइंट है, तो ये मिल गया। और इसीलिए इस पूरे टर्म की जगह हमने outer measure of A intersection E put कर दिया। तो ये इनइक्वलिटी हमको मिल गया। बट ऑलवेज क्या होल्ड करता? Outer measure of A less than or equal outer measure of A intersection E plus outer measure of A intersection E complement होता है। तो इन दोनों इनइक्वलिटी को कंबाइन करने से इक्वल का साइन आ जाएगा। इससे क्या प्रूफ हुआ कि ई मेजरेबल सेट है। ई मतलब union of E I from I को, माने काउंटेबल यूनियन मेजरेबल होगा। तो ये थ्योरम कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट थ्योरम देखते हैं। Open interval a infinity measurable होता है। Open interval a infinity is measurable. इसका एक पार्ट क्या है? इनइक्वलिटी, एक इनइक्वलिटी ऑलवेज होल्ड करता है। हम मेजर, मेजरेबल सेट का जब डेफिनेशन देखे थे तभी देख चुके थे कि एक इनइक्वलिटी ये वाली ऑलवेज होल्ड करती है। अब इसके बाद हमको क्या प्रूफ करना है? इक्वल लाना है, तब ये मेजरेबल प्रूफ होगा ए इन्फिनिटी ओपन इंटरवल। तो less than or equal hold करता है तो ग्रेटर देन आर इक्वल को हम प्रूफ करके बता देंगे। अब यहाँ पर भी दो कंडीशन है, outer measure of A infinite भी हो सकता है, अगर ये इनफाइनाइट हुआ तो ऑब्वियसली ये कंडीशन होल्ड करेगा। अब अगर <clears throat> इसका आउटर मेजर फाइनाइट है तब हमको ये इनइक्वलिटी प्रूफ करके बताना है। तो इसका डेफिनेशन ले लेते हैं। आउटर मेजर ऑफ ए का क्या डेफिनेशन होता है? आउटर मेजर ऑफ ए किसके इक्वल होता है? Infimum of sum of length of I N such that A is subset of union of I N. मतलब जो ओपन इंटरवल्स का यूनियन इस ए को कवर करता है, ऐसे ओपन इंटरवल्स के यूनियन का जो लेंथ का सम होता है उसका इन्फीमम वैल्यू होता है। तो ये इन्फीमम वैल्यू होता है, तो इन्फीमम की प्रॉपर्टी क्या होती है कि ये इन्फीमम है इस टाइप के सेट का, तो इसमें एक छोटा सा positive real number plus epsilon कर देंगे तो उस सेट के एटलीस्ट एक मेंबर से बड़ा हो जाता है। ऐसे इन्फीमम है तो उस सेट से छोटा होगा, लेकिन जैसे ही इसमें हम एक छोटा सा पॉजिटिव रियल नंबर ऐड करते हैं उस सेट के एटलीस्ट एक मेंबर इस मेंबर से बड़ा हो जाता है। और इस मेंबर की खासियत क्या है कि इसका यूनियन I N A को कवर करता है।
अब इसको एक इक्वेशन दे देते हैं। A intersection open interval A infinity को ए वन एज्यूम कर लेते हैं और A intersection A infinity complement को ए टू एज्यूम कर लेते हैं। अब A one intersection A two देखें तो ए वन और ए टू की वैल्यू रख दिए और यहाँ पर ए इन्फिनिटी और ए इन्फिनिटी का कॉम्प्लीमेंट, ये दोनों क्या हो जाएगा, इसका इंटरसेक्शन फाई हो जाएगा और फाई का किसी के साथ भी इंटरसेक्शन ले तो फाई ही आता है। अब A one union A two लें, इन्हीं दोनों का यूनियन लें तो ये इन दोनों का यूनियन क्या होगा, set of real number R, और ए इंटरसेक्शन are क्या होगा, A, because A is subset of R. तो हम क्या देख लिए कि जो हम ए वन और ए टू जो एज्यूम किए हैं वो दोनों डिसजॉइंट हैं और उनका यूनियन ए के इक्वल है। अब हम वैसे इंटरवल्स को लेते हैं। I N interval में ए इन्फिनिटी को इंटरसेक्शन ले तो I N dash नाम दे देते हैं और ए इन्फिनिटी कॉम्प्लीमेंट को I N के साथ इंटरसेक्शन लेते हैं तो इसका नाम I N double dash दे देते हैं। अब इन दोनों का भी इंटरसेक्शन लें तो अभी देखें वैसे ये भी फाई हो जाएगा क्योंकि इन दोनों का इंटरसेक्शन फाई है और फाई का किसी के साथ भी इंटरसेक्शन लें तो फाई ही आता है। और इन दोनों का यूनियन लें तो फिर यहाँ पर यूनियन यानी ये आर आ जाएगा और हर सेट are का सबसेट होता है यानी I N भी आर का सबसेट होगा तो इसका इंटरसेक्शन I N आ गया। तो ये क्या मिल गया, I N dash union I N double dash I N के इक्वल हुआ, यानी I N इन दो डिसजॉइंट, डिसजॉइंट क्यों, क्योंकि इनका इंटरसेक्शन फाई आया तो I N दो डिसजॉइंट इंटरवल का यूनियन हुआ, तो इसलिए इसकी लेंथ क्या होगी, इन दोनों की लेंथ के सम के इक्वल होगा, क्योंकि ये डिसजॉइंट है इसलिए इसकी लेंथ के सम के इक्वल होगा। ये इक्वेशन नंबर थ्री हो गया। अब ए सबसेट है यूनियन ऑफ I N, ये यहाँ पर देख सकते हैं, ये ए सबसेट है यूनियन ऑफ I N पिछले स्लाइड का। तो A union of I N का सबसेट है तो हम बोथ साइड एक बार ओपन इंटरवल ए इन्फिनिटी का इंटरसेक्शन लेते हैं और एक बार ए इन्फिनिटी कॉम्प्लीमेंट का इंटरसेक्शन लेते हैं इसी बोथ साइड। तो क्या होगा, इसको हमने ए वन माना था और यहाँ पर हम क्या लगा देते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाएंगे तो यहाँ यूनियन आ जाएगा और ये क्या आएगा, I N intersection A infinity. यहाँ पर भी हम डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा दिए, ये आ गया। इसको हम I N dash माने थे, इसको I N double dash माने थे, देख सकते हैं।
ये इसको I N dash माने थे, इसको I N double dash, तो ये रख दिए। तो ये union of I N dash हो गया, ये I N dash और I N double dash. अब ए वन इसका सबसेट है, तो आउटर मेजर का डेफिनेशन क्या होता है कि ए वन का आउटर मेजर इसी टाइप के जो ओपन इंटरवल्स का यूनियन है जो इसको कवर करते हैं, इन सब की लेंथ का यह इन्फिमम वैल्यू होता है। तो इन्फिमम वैल्यू होता है यानी इसकी लेंथ से तो ये इसका आउटर मेजर छोटा होगा या इक्वल होगा। ये भी आउटर मेजर के डेफिनेशन से, इसका भी आउटर मेजर के डेफिनेशन से हो जाएगा। अब दोनों को ऐड कर देंगे तो outer measure of A one plus outer measure of A two less than or equal sum of L I N plus L I N dash, और ये इक्वेशन नंबर थ्री से किसके इक्वल है, लेंथ ऑफ I N के इक्वल है। और ये लेंथ ऑफ I N की वैल्यू यहाँ से निकाल, ये जो है इक्वेशन नंबर टू से लेंथ ऑफ I N किससे स्ट्रिक्टली लेस देन है, outer measure of A plus epsilon से। तो हम उसकी जगह ये जो लेंथ ऑफ I N है इसकी जगह क्या लिख देंगे, strictly less than outer measure of A plus epsilon, ये बाई इक्वेशन नंबर टू हो गया। अब ए वन और ए टू की जो वैल्यू है वो पुट कर देते हैं तो ऐसा आ गया। ये एप्सिलॉन आर्बिट्रेरी होता है और आर्बिट्रेरी, अब ये प्लस एप्सिलॉन होने की वजह से right side strictly greater than है लेफ्ट साइड। जैसे ही एप्सिलॉन को हटाएँगे, क्योंकि एप्सिलॉन आर्बिट्रेरी है, जैसे ही इसको हटाएँगे तो यहाँ पर इक्वल का भी साइन आ जाएगा लेस देन के साथ साथ। तो ये इक्वेशन नंबर फोर हो गया और इक्वेशन नंबर वन ये वाली इनइक्वलिटी थी, देख लेते हैं। ये है equation number one, outer measure of A less than था, इससे लेस देन आर इक्वल था, और अभी हमने क्या प्रूफ किया, ग्रेटर देन प्रूफ कर दिया आउटर मेजर ऑफ ए को इक्वेशन नंबर फोर में, और इक्वेशन वन और फोर को कंबाइन करेंगे तो इक्वल आ जाएगा। तो ए इन्फिनिटी मेजरेबिलिटी वाले कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। कैसे कर रहा है देखिए, outer measure of A equal to outer measure of A intersection E plus outer measure of A intersection E complement. तो ई की जगह ए इन्फिनिटी ओपन इंटरवल आ रहा है, यानी open interval A infinity measurable हो गया। तो इस थ्योरम का भी प्रूफ कंप्लीट हो जाता है। अब हम देखते हैं डेफिनेशन बोरेल सेट्स का। बोरेल सेट्स क्या होता है? Sigma algebra generated by the family of all open sets in R. R में जितने ओपन सेट्स हैं उसकी फैमिली से जो सिग्मा एल्जेब्रा जनरेट होता है उसी को क्लास ऑफ बोरेल सेट्स बोलते हैं, क्लास ऑफ बोरेल सेट्स बोलते हैं, और उसको बी से डिनोट करते हैं।
मतलब इसको क्लास ऑफ बोरेल सेट्स बोलते हैं। तो क्लास ऑफ बोरेल सेट्स बोलते हैं इस बी को, तो इसके जो मेंबर होंगे उसको क्या बोल देंगे? बोरेल सेट्स। बी के जो मेंबर्स होंगे उसको बोरेल सेट्स बोलते हैं और बी को क्लास ऑफ बोरेल सेट्स। और ये क्या होता है? बी आर में जितने ओपन सेट्स होता है उससे जनरेटेड एक सिग्मा एल्जेब्रा है। अब जनरेटेड का मतलब ये होता है कि सबसे छोटा सिग्मा एल्जेब्रा जो इन सारे आर के ओपन सेट्स को रखता है। मतलब जनरेटेड का मतलब बी कैसा सेट हो गया, बी कैसा सेट हो गया, जो भी ओपन सेट्स हैं आर के सारे ओपन सेट्स को रखने वाला सबसे छोटा सिग्मा एल्जेब्रा, और इसके सारे मेंबर्स को हम बोरेल सेट्स के नाम से जानते हैं। तो अब हम देखते हैं थ्योरम क्या है। Theorem, a Borel measurable set is Lebesgue measurable. जो भी बोरेल सेट्स होगा वो लिबेग मेजरेबल होगा, बोरेल मेजरेबल लिबेग मेजरेबल होगा। यानी जो राउंडेड बी जो हम बोरेल ये डिफाइन किए, इसके सारे मेंबर्स एम में होंगे। एम क्या है? MEASURABLE SETS का कलेक्शन। तो हमको यहाँ प्रूफ करना है B is subset of M. तो इसको हम कई स्टेप्स में प्रूफ करते हैं। इसमें पहला स्टेप, अब ये स्टेप क्योंकि हम अभी देखे हैं डेफिनेशन में बोरेल सेट्स क्या होता है, ओपन सेट्स, एक प्रकार से हम बोल सकते हैं बोरेल सेट्स मतलब ओपन सेट, क्योंकि सारे ओपन सेट्स को रखता है कौन? ये बोरेल सेट, मतलब ओपन सेट होता है। तो अगर हम ओपन सेट को मेजरेबल प्रूफ कर दें तो प्रूफ हो जाएगा कि इसके सारे मेंबर लिबेग मेजरेबल हैं। तो पहला स्टेप लेते हैं कि open interval a infinity is measurable. Open interval a infinity is measurable, इसका प्रूफ हमने पिछले ही थ्योरम में, ये देखिए ए इन्फिनिटी is measurable अभी जस्ट प्रूफ किया है। इसी पूरे प्रूफ को इस स्टेप वन में शामिल करना है। तो इस स्टेप वन को मैं यहाँ पर रिपीट नहीं कर रहा हूँ, आप लोग अपने नोट्स में इस पूरे थ्योरम का प्रूफ को यहाँ पे लिखना होगा। अब स्टेप टू, हमने अभी क्या प्रूफ किया है? ओपन इंटरवल ए इन्फिनिटी को मेजरेबल। अब इस सेट को मेजरेबल प्रूफ करेंगे, semi open semi closed minus infinity a. तो ये क्या होता है? ए इन्फिनिटी का कॉम्प्लीमेंट होता है। अगर हम ए इन्फिनिटी का कॉम्प्लीमेंट लें, आप लोग नंबर लाइन में बना के ड्रा करके देख सकते हैं, तो इस ए इन्फिनिटी का कॉम्प्लीमेंट ये मिलेगा। और हम जानते हैं कि जो ओपन इंटरवल है, अभी ओपन इंटरवल ए इन्फिनिटी को क्या प्रूफ किया? मेजरेबल। और ये मेजरेबल है ये MEASURABLE है तो इसका कॉम्प्लीमेंट भी क्या होगा, MEASURABLE होगा। और इसका कॉम्प्लीमेंट किसके इक्वल है, इस इंटरवल के, यानी ये भी इंटरवल क्या होगा, MEASURABLE होगा। तो पहले स्टेप में हमने क्या प्रूफ किया कि जो ओपन इंटरवल ए इन्फिनिटी है वो MEASURABLE होता है। दूसरे स्टेप में हमने क्या प्रूफ किया कि ये जो semi open semi closed minus infinity a है ये भी MEASURABLE होता है। अब तीसरे स्टेप में हम माइनस इन्फिनिटी बी, ये जो ओपन इंटरवल है इसको MEASURABLE प्रूफ करते हैं। तो माइनस इन्फिनिटी बी को हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं, union of semi open semi closed interval minus infinity b minus one by n, n equal to one to infinity, इसके काउंटेबल यूनियन के इक्वल होगा open interval minus infinity b. और इस टाइप के सेट को अब भी MEASURABLE प्रूफ किए स्टेप टू में, semi open minus infinity semi closed a, मतलब राइट साइड से क्लोज्ड और लेफ्ट जो माइनस इन्फिनिटी ओपन है, ऐसा सेट MEASURABLE होता है कि स्टेप टू में देखा तो ये MEASURABLE हो गया। और MEASURABLE SETS का ये क्या है, काउंटेबल यूनियन। और इसी, अ, वीडियो लेक्चर में हमने स्टार्टिंग में जो थ्योरम प्रूफ किया उसमें यही प्रूफ किया कि जो MEASURABLE SETS का काउंटेबल यूनियन होता है वो भी MEASURABLE होता है। तो ये भी MEASURABLE हो गया। तो अब क्या हो गया, तीन open interval a infinity MEASURABLE हो गया और semi open minus infinity semi closed a MEASURABLE हो गया और open interval minus infinity b MEASURABLE हो गया। तो इन्हीं तीनों की मदद से, ऐसे स्टेप वन और स्टेप थ्री की मदद से ही ये जो ओपन इंटरवल ए बी है वो भी MEASURABLE प्रूफ हो जाएगा। देखिए इस नंबर लाइन में माइनस इन्फिनिटी बी ये हो गया, ये MEASURABLE है, और दूसरा ए इन्फिनिटी ये इंटरवल ये भी MEASURABLE, ये स्टेप वन में MEASURABLE प्रूफ हुआ है ओपन इंटरवल ए इन्फिनिटी, और माइनस इन्फिनिटी भी स्टेप थ्री में हुआ। दोनों MEASURABLE सेट है, दोनों का कॉमन पोर्शन ये है ओपन इंटरवल ए बी, यानी उन दोनों का इंटरसेक्शन है, और ये भी MEASURABLE है, ये भी MEASURABLE है। तो दो MEASURABLE सेट का इंटरसेक्शन यानी ये, ये भी MEASURABLE होता है। तो open interval a b MEASURABLE हो गया। अब step five, every open set is MEASURABLE, इसको प्रूफ करेंगे। अभी हमने क्या प्रूफ किया, ओपन इंटरवल ए बी क्या होता है, MEASURABLE होता है। अब हम क्या प्रूफ करने वाले हैं, ओपन सेट MEASURABLE होता है। तो since every open set can be expressed as a countable union of open intervals, हम जानते हैं कि हर ओपन सेट को ओपन इंटरवल्स के काउंटेबल यूनियन के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ओपन इंटरवल क्या होता है, MEASURABLE होता है, और MEASURABLE सेट का एक काउंटेबल यूनियन भी क्या होता है, मेजरेबल सेट का काउंटेबल यूनियन भी क्या होता है? मेजरेबल होता है। और इससे क्या प्रूफ हो जाएगा? Open set is measurable. Open set measurable proof कर लिए। अब हम क्या जानते हैं कि सिग्मा एल्जेब्रा एम सारे ओपन सेट को कॉन्टेन करता है और बी बी भी क्या है? ओपन सेट को कॉन्टेन करता है, लेकिन ये स्मॉलेस्ट सिग्मा एल्जेब्रा है। ओपन सेट को कॉन्टेन करने वाला स्मॉलेस्ट सिग्मा एल्जेब्रा है। और एम क्या है? ओपन सेट्स को कॉन्टेन करने वाला एक सिग्मा एल्जेब्रा है। तो इन दोनों में ये छोटा है तो बी किसका सबसेट हो गया? एम का। और यही प्रूफ करना, जो बोरेल सेट्स होते हैं वो मेजरेबल प्रूफ करना था। तो बी सबसेट ऑफ एम यानी बी के सारे मेंबर एम में है, एम में है, यानी मेजरेबल हो गया। तो इस थ्योरम का भी प्रूफ कंप्लीट हो जाता है। इस वीडियो लेक्चर में इतना ही थ्योरम था। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम आगे के सारे थ्योरम्स लगभग कंप्लीट कर देंगे और उससे रिलेटेड एग्जाम्पल भी हो जाएगा। Thank you.